हेलो डॉक्टर्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग हेल्दी होंगे, हैप्पी होंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। आज हम देखने वाले हैं एक बहुत ही important medicine that is arsenic album. Homeopathy की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट medicine है जो आपने देखा होगा कि कोरोना में काफ़ी ज़्यादा यूज़ हुई थी और इसका रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा रहा था। ठीक है, तो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू कह लो या फिर क्लिनिकल पॉइंट ऑफ व्यू कह लो, ये medicine आपको अच्छे से आनी चाहिए, याद होनी चाहिए। ठीक है, और इसकी एग्जाम में हमारा डीपी पूछी जाती है, ड्रग पिक्चर पूछी जाती है, तो इस medicine को आपको पूरा कंप्लीट याद करना है। और इस लेक्चर में हम क्या देखने वाले हैं, आज का लेक्चर थोड़ा सा लंबा रहेगा। तो सबसे पहले इसकी STORY TRICK देखेंगे हर एक लेक्चर की तरह। उसके बाद फिर हम नीचे जाएंगे और थोड़ा सा कंपैरिजन है इसका एकोनाइट के साथ में, वो देख लेंगे हम, जो कि हमने एकोनाइट में भी देखा था। इसका एक रेस्टलेस का ट्रायोस है, वो देख लेंगे। और फिर शुरू होता है हमारा second and most important part कि आप इस STORY TRICK की हेल्प से कैसे इस medicine की ड्रग पिक्चर लिख पाओगे एग्जाम के दौरान, अगर आपसे पूछ ली जाती है तो मैं आपको दिखाऊंगा। मतलब आपको ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी, आपको कुछ भी याद नहीं करना है। मैं आपको थोड़ा सा लिखना सिखाऊंगा कि कैसे आपको ड्रग पिक्चर्स लिखनी है, क्योंकि हमारे जो syllabus की जो भी medicine जिनकी ड्रग पिक्चर्स पूछी जाती हैं उनको आपको इसी तरीके से लिखना रहेगा जो तरीका मैं आज आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, और मेथड बहुत ही सिंपल है, ये एक बार देखोगे आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ठीक, थोड़ा सा ये लंबा पार्ट है हमारा। इसके बाद में लास्ट वाला जो पार्ट है हम देखेंगे, इसका जो क्लिनिकल वाला पार्ट है वो देख लेंगे लास्ट में कि क्लिनिक पर आपको क्या-क्या देखना है, इसके लिए किन किन सिम्टम्स में ये medicine देनी है और क्या सिम्टम पेशेंट के अंदर होने चाहिए। चलो तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। सबसे पहला part that is story trick of arsenic album. ठीक है, सब लोग ध्यान से, पूरा ध्यान आपका स्क्रीन पर, शुरू करते हैं। तो ये जो कहानी है इसमें क्या होता है कि डॉक्टर हैनीमन एक आशिक को, आशिक मतलब समझते हैं आप लोग, उसको एक वाइट ऑक्स गिफ्ट में देते हैं। ठीक है, तो लोग कहते थे ये वाइट ऑक्स किसका है, ये वाइट ऑक्स ऑफ आर्सेनिक है, वाइट ऑक्स ऑफ आशिक है। तो यहाँ से हमने काफ़ी सारी चीज़ें की हैं, देख लेते हैं। पहले सबसे पहले medicine का नाम आशिक फॉर आर्सेनिक, डॉक्टर हैनीमन तो डॉक्टर हैनीमन ही हैं, और common name white ox of arsenic मतलब वाइट ऑक्साइड ऑफ आर्सेनिक। ठीक है, ये चीज़ आप याद कर लेना, ये ए एच टू ओ थ्री। चलो आगे बढ़ते हैं। अब जो वाइट ऑक्स दिया था डॉक्टर हैनीमन ने आशिक को, वो वाइट ऑक्स कहता था दिखने में पतला दुबला कमजोर सा गंदा सा दिख रहा था, क्योंकि डॉक्टर हैनीमन ऐसी गली में से पकड़ लाए थे और आशिक को कुछ ना कुछ गिफ्ट देना था उनको, तो उन्होंने एक वाइट ऑक्स दे दिया उसको। ठीक है, अब दिखने में काफी गंदा था, लेकिन गड़बड़ ये थी कि जो आर्सेनिक था हमारा, जो आशिक था, उसको गंदगी बिल्कुल पसंद नहीं थी। ठीक है, बिल्कुल भी सहन नहीं कर पाता था वो कोई भी चीज गंदी। ठीक, तो उसने क्या किया कि जैसे ही वो वाइट ऑक्स को दिया उन्होंने, वाइट ऑक्स वो घर पर लेकर आया, उसको ठंडे पानी से नहला दिया।
ताकि वो साफ हो जाए। ठीक है, ठंडे पानी से नहला दिया, वो साफ हो जाए। लेकिन गड़बड़ ये हो गई कि बहुत सारे जानवरों को पानी पसंद नहीं होता है, हमारे वाइट ऑक्स को भी पसंद नहीं था। और जैसे ही ठंडा पानी उसकी बॉडी पर पड़ा, हमारा जो वाइट ऑक्स था उसका स्क्रू ढीला हो गया। ठीक है, स्क्रू ढीला हो गया और वो हमारा साइको हो गया। जो हमारा वाइट ऑक्स था वो साइको हो गया। और वहीं पर तभी उसी वक्त क्या हो रहा होता है कि उसकी गली में से जो एसपी होता है उस एरिया का वो जा रहा होता है और हमारा वाइट ऑक्स उस एसपी को जाके टक्कर मार देता है और हमारा एसपी बेहोश। ठीक है, तो यहाँ से काफी सारी चीजें हुई हैं, पहले वो देख लेते हैं क्या कि जो वाइट ऑक्स दिया था वो दिखने में कैसा था, पतला दुबला कमजोर सा, डर्टी था, ठीक, गंदी सी स्किन थी उसकी। तो makeup of the body, the patient is lean thin debilitated having dirty and waxy look of skin. लेकिन हमारे आशिक को गंदगी बिल्कुल पसंद नहीं थी, वो बिल्कुल सफाई चाहता था। Very fastidious, wants everything neat and clean. तो उसने क्या किया, उसने उस वाइट ऑक्स को ठंडे पानी से नहला दिया, चिली, ठीक है, चिली फॉर ठंडा पानी। और जैसे ही ठंडा पानी उस वाइट ऑक्स के ऊपर पड़ा, जो हमारा वाइट ऑक्स था वो आ, परेशान हो गया। ठीक है, मतलब उसका स्क्रू जो था वो ढीला हो गया, स्क्रू फुलस डायथेसिस, स्क्रू खुल गया उसका, स्क्रू खुलस, ठीक है, स्क्रू फुलस डायथेसिस। और जैसे ही स्क्रू खुला वो साइको हो गया, मतलब पागल जैसा हो गया वो हमारा आ, जो वाइट ऑक्स था। और वहीं पर गली में कौन जा रहा था, एसपी, उसको जाके उसने टक्कर मार दी। S for syphilis and P for psora. Very simple, याद कर लोगे आप लोग, सीधी बात है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और जैसे ही एसपी को टक्कर मारी, आशिक के दिमाग के परखच्चे उड़ गए। क्यों? क्योंकि उसको डर लगने लगा कि भैया अब एसपी को टक्कर मार दी है, अब ये एसपी मुझे नहीं छोड़ेगा और ये मुझे मार के ही छोड़ेगा, मेरी जान ले लेगा ये एसपी। ठीक है, तो उसके मन में एक बहुत ज़्यादा डर आ गया था। और क्योंकि लोग एसपी को ले गए थे हॉस्पिटल, तो उसने ये सोचा कि जब तक ये एसपी हॉस्पिटल से वापस आए मुझे यहाँ से घर छोड़ के चले जाना चाहिए, कहीं भाग के कहीं दूर छिप जाता हूँ ताकि मुझे ये एसपी ढूंढ ना पाए। ठीक है, तो क्यों? क्योंकि उसके मन में मरने का बहुत ज़्यादा डर पैदा हो चुका था। ठीक है, तो वो छुपता रहता है, इधर उधर कभी जाता है, कभी एक शहर कभी दूसरे शहर, भागता फिरता डोलता है उस एसपी से। ठीक है, लेकिन कुछ दिनों बाद बेचारा बहुत ज़्यादा थक जाता है भागते भागते, फिर बोलता है कि नहीं अब नहीं हो पाएगा, ठीक है, इससे ज़्यादा मैं भाग नहीं सकता हूँ, अब मेरे अंदर जान नहीं है। मतलब वो इतना ज़्यादा थकान हो जाती है उसको भागते भागते, ग्रेट प्रोस्ट्रेशन हो जाता है उसको कि पूछो मत। फिर वो सोचता है कि एक काम करते हैं, हम घर चलते हैं, देखा जाएगा, एसपी पकड़ेगा तो पकड़ेगा, जान जाएगी तो जाएगी, अब देखते हैं। ठीक, तो दो पॉइंट हमने कर लिए हैं। Arsenic patient has great fear of death, उसको डर लग गया था कि ये मुझे एसपी मार डालेगा। Think that he is incurable, कि अब मुझे कोई नहीं बचा सकता। The disease is fatal and it is useless to take medicine.
ठीक, तो वो कहता है कि ये जो बीमारी मुझे लगी है ये जानलेवा है, अब इसलिए medicine लेने का कोई मतलब नहीं है, ऐसा पेशेंट को लगता है। तो फियर ऑफ डेथ हमने देखा। दूसरा, भागते भागते शहर टू शहर वो काफ़ी ज़्यादा थक चुका था, ग्रेट प्रोस्ट्रेशन हो चुका था उसको। ठीक, is persistently present sinking of strength out of proportion to a degree of illness, मतलब जितना वो बीमार नहीं है उससे ज़्यादा उसके अंदर थकान देखने को मिलती है। ठीक है, थकावट देखने को मिलती है, ग्रेट प्रोस्ट्रेशन होता है। अब वो घर पर आ गया, बेचारा फिजिकली तो बहुत ज़्यादा थक चुका था, लेकिन मेंटली अभी भी उसके मन में चल रहा था कि कहीं वो एसपी ने मुझे अगर पकड़ लिया तो मैं फिर से वो मुझे मार डालेगा। तो मेंटली वो बहुत ज़्यादा रेस्टलेस हो रहा था। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा बेचैन हो रखा था। बट फिजिकली टू वीक हमने देखा कि फिजिकली तो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुका था एंड एग्जॉस्ट हो, हो चुका था। ठीक है, अब उसके अंदर एग्जॉस्ट टू मूव अबाउट, मतलब चलने फिरने, कहीं जाने की, छिपने की कोई उसके अंदर बॉडी में जान नहीं रही थी। ठीक है, ट्रायोस ऑफ रेस्टलेसनेस देखने को मिलता है हमारा आर्सेनिक में। तीन दो medicine और इसके साथ में जो इसकी भा, भाई बंधु हैं, पहली है एकोनाइट, दूसरी है रस्टॉक्स। तो इसके लिए क्या लाइन, क्या लाइन थी? अरे अंकल रहने दो, रेस्ट कर लो। अरे for arsenic, uncle for aconite, रहने दो फॉर रस्टॉक्स एंड रेस्ट कर लो फॉर रेस्टलेसनेस। ठीक है, ये आगे मैंने डाल दी है, आप लोग देख लेना एक बार। चलो ये बात हो गई। अब वो जो था अपने घर पर आ गया, लौट कर आया, क्योंकि इतने दिनों से बाहर रह रहा था तो उसके जो खाना वगैरह कुछ था नहीं, उसको आ, आते ही भूख लगी थी। ठीक है, उसने फ्रिज में देखा तो फ्रिज में उसने ढूंढने की कोशिश की, तो उसने अपना जो हेड है वो फ्रिज के अंदर डाला ताकि कुछ मिले उसको। ठीक है, जब फ्रिज के अंदर उसने हेड डाला तो उसको थोड़ा सा रिलीफ लगा, अरे वाह अच्छा लग रहा है। और बाहर तो गर्मी थी, मतलब उसकी जो बॉडी थी वो बाहर रूम के अंदर थी और उसका जो हेड था वो फ्रिज के अंदर रखा हुआ था, तो उसको बड़ा अच्छा रिलैक्स थोड़ा सा फील हो रहा था। उसके अंदर जो आग लगी हुई थी, जो बर्निंग हो रही थी, उसमें उसको रिलीफ लगा। ठीक है, तो हमारे केंट सर कहते हैं कि ये जो पेशेंट होता है वो अपनी बॉडी जो है वो एक रूम के अंदर रखता है और अपना हेड रेफ्रिजरेटर के अंदर रखता है। कहने का मतलब ये है कि पेशेंट को जो पूरी बॉडी के अंदर आराम मिलेगा कैसे, हीट से, ठीक है, एक्सेप्ट हेड, हेड में आराम मिलेगा उसको कोल्ड से। ठीक है, तो ये चीज हो गई। तो ये हमने कैसे याद किया कि आते से ही उसको भूख लगी थी तो उसने फ्रिज खोला, फ्रिज खोला और सिर अपना अंदर डाल के उसने देखना शुरू किया कि फ्रिज में कुछ खाने लायक है कि नहीं। तो उसको रिलीफ फील हो रहा था, उसके अंदर की जो जलन थी, जो ग-, गर्मी थी उसके अंदर की, वो थोड़ी सी रिलैक्स हुई थी। तो Kent says that the patient want to keep his head in a hot room but head in refrigerator. Burning pain relieved by heat except in head, this is very much peculiar characteristic of arsenic. चलो ये हो गया। अब उसे भूख लगी थी, उसने देखा क्या है क्या है क्या है, लेकिन फ्रिज क्योंकि बहुत दिनों से उसने खोला नहीं था, ठीक है, तो जो पुरानी चीजें थी वो खराब हो चुकी थी उसके अंदर। अब उसके अंदर वहां पर क्या रखा हुआ था, कुछ अंडे रखे हुए थे जो कि खराब हो गए थे, मछली मीट वगैरह रखा हुआ था, सड़ गया था, वो डिके हो गया था। लेकिन अब उसको तो भूख लगी थी, वो क्या करता, घर के बाहर जा नहीं पा रहा था वो, क्योंकि बाहर उसे डर था कि कहीं एस, एसपी उसे पकड़ लेगा और मार देगा। तो इसलिए उसने वो जो सड़ा हुआ खाना था वही खा लिया। और जैसे ही खाया उसका पेट जो था वो खराब हो गया, उसको डायरिया और वॉमिटिंग होने लग गए। ठीक, तो डायरिया वॉमिटिंग होने लग गए। अब जब डायरिया और वॉमिटिंग निकलेंगे तो वो कैसे निकलेंगे? सड़े हुए जैसे निकलेंगे ना, गंदे ऑफेंसिव बदबूदार। क्यों? क्योंकि उसने खाया क्या था? उसने खाया क्या था? गंदगी, गंदा खाना खाया था उसने, ठीक है, सड़े हुए अंडे खाए थे, खाना और जो रोटी सब्जी जो थी काफ़ी दिनों की रखी हुई थी वो खाई थी उसने, ठीक। तो अंदर से जो डिस्चार्जेस निकल रहे थे वो भी कैसे निकल रहे थे? Acrid, putrid, dark, offensive and with cadaverous odour. Cadaverous का मतलब क्या होता है? जो डेड बॉडी में से जो स्मेल आती है वैसी इतनी भयंकर स्मेल आती है पेशेंट के डिस्चार्जेस के अंदर से, ठीक है। मतलब मान लीजिए कि अगर ये कहीं स्टूल करके आएगा, ये आपके घर के मेंबर में, घर के मेंबर्स में अगर कोई आर्सेनिक है और वो स्टूल करके आया तो पूरा आपके घर में ऐसी सुगंध फैल जाएगी कि आप लोग घर में रह नहीं पाओगे, ठीक है, इतनी गंदी बदबू होती है उसकी, ठीक। तो all discharges are acrid, putrid, dark and offensive with cadaverous odour, ये हमने देख लिया है, ये वाला पॉइंट भी हमने देख लिया है। Gastric derangement such as diarrhoea, vomiting etcetera are due to food poisoning from spoiled eggs, fish और मीट, डिकेड फूड और अल्कोहल, ठीक है। ये चीज दो पॉइंट हो गए हमारे। अब क्या हुआ, उस दिन के बाद से बेचारा खाना की जो महक थी ना, जो डिस्चार्ज के बदबू थी, वो इतनी ज़्यादा उसके मन में बस गई थी कि उसको जैसे ही खाना या तो देख लेता था या तो खाने की स्मेल आ जाया करती थी, उसे बियर नहीं कर पाता था, मतलब उसे उल्टी वगैरह होना, नौजिया जैसा फील होने लग जाता था जैसे ही वो खाना देखता था उस दिन के बाद से। तो कांट बियर द स्मेल और साइट ऑफ फूड, ठीक। अब ये बात तो ठीक थी, अब घर में रह रहा था, एक दिन उसने सोचा कि थोड़ा मार्केट जाता हूँ, ऐसे तो काम चलेगा नहीं, ऐसे गंदा, गंदा खाऊंगा तो बीमार पड़ जाऊंगा और ज़्यादा, तो वो थोड़ा मार्केट में जाता है। और देखो बात क्या होती है कि जब वो मार्केट में सामान ले रहा होता है, उसी टाइम एक साल बाद सेम उसी टाइम पर एसपी द्वारा उसे देख लेता है। Complaints return periodically, usually annually, so it is useful drug in intermittent fever. ऐसे फीवर जो एक पीरियड के दौरान आते हैं, 14 डेज पर रिपीट हो रहे हैं, 6 महीने पर रिपीट हो रहे हैं, साल में रिपीट हो रहे हैं कि डॉक्टर साहब पिछले, पिछले जून में भी आया था ऐसे ही बुखार, इस वाले जून में भी आया था, ठीक है, पिछले कई सालों से मुझे इसी टाइम पर बुखार आ रहा है, तो ये इंटरमिटेंट फीवर होते हैं अपने। तो ऐसी इसमें भी कैसे याद रखोगे कि एसपी उसको फिर से एक साल बाद उसी जगह पर दोबारा से मिल गया, ठीक। ये थी चीज थी, मतलब मिला क्या एक्चुअली, एसपी ने उसे देख लिया था लेकिन उसने नहीं देख पाया था एसपी को। एसपी ने देखा, उसने पीछा किया, उसका घर देख लिया, ठीक है। उसने सोचा कि एक काम करता हूँ, कल जाऊंगा दोपहर में और इसको पकड़ता हूँ, ठीक है, कल पूरी फोर्स लेकर आऊंगा, दिन में इसको पकड़ता हूँ। वो जाता है दोपहर में, मिड डे, ठीक है, 12 से 2 के बीच में जाता है, लेकिन वहां पर वो उसे मिलता नहीं है आशिक। तो वो सोचता है एक काम करता हूँ, आधी रात को जाता हूँ, या आधी रात को तो कम से कम घर पे ही होगा ना, तो क्योंकि आधी रात में तो कोई काम होते नहीं है, तो घर पे ही मिलेगा, तो पकड़ लूंगा और इसको फिर सजा मिलेगी, सजा दूंगा, ठीक है। तो all complaints are aggravated at mid day and mid night. तो वो मिड के नाइट में जाता है, 12 से 2 के बीच में जाता है, और वहां पे जाके जब विंडो से देखता है तो वो बेचारा जो आशिक होता है वो उसको नींद ही नहीं आ रही होती है। क्यों? क्योंकि मन में तो इतनी उथल पुथल मची हुई थी अभी तक कि एसएसपी मुझे ढूंढ लेगा, मैं मर जाऊंगा, मार देगा वो मुझे, ठीक है। तो नींद नहीं आ रही थी तो उसने सोचा क्या करे, तो वो सफाई करने में लगा हुआ था, कमरे की सफाई कर रहा है, जो तस्वीरें वगैरह टेढ़ी हैं थोड़ी सी उनको सीधी कर रहा है। तो वो बाहर से आ, हमारा एसपी जो था वो उस आशिक को देख रहा था, ठीक। और फिर वो जो एसपी होता है उसकी विंडो से उसके रूम के अंदर आ जाता है और उसके सामने आके खड़ा हो जाता है, और उसे देखते ही फिर से उसको जो मौत का जो डर था, डेथ का जो डर था, वो उसमें फिर से आ, आ जाता है, फियर ऑफ डेथ, ठीक है। उसे देख के वो बहुत ज़्यादा फियरफुल हो जाता है, बहुत ज़्यादा डर जाता है, एंग्सियस हो जाता है, चिंता करने लगता है, माफ़ी मांगने लगता है, सर मुझे माफ़ कर दो प्लीज़, मैंने नहीं किया था, ये डॉक्टर हैनीमन ने मुझे दिया था बैल, ये मेरा बैल नहीं था, मुझे मत मारो, ठीक है। तो वो बहुत ज़्यादा डर चुका होता है, फियर में होता है, ठीक है। सर जब से ये हुआ है तब से मुझे सपने में भी आप ही आ रहे हो, ठीक है, सपने में भी मैं डरा डरा डोल रहा हूँ सब जगह, मेरी ज़िंदगी नर्क बन गई है, प्लीज़ सर मुझे माफ़ कर दो। तो वो कहता है अरे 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 बेटा परेशान मत हो, मैं तो तुमसे बस मिलना चाहता था, ठीक है, मिल नहीं पाया था मैं वहाँ से निकल के आने के बाद में, ऐसा कुछ नहीं है, मैं तुम्हें नहीं मारूंगा, don't worry, मैं एक अच्छा इंसान हूँ, ठीक है। वो फिर उसको थोड़ी राहत मिलती है, thank God आपने मुझे बचा लिया। तो ठीक है, तो रात को जब एसपी वहाँ पहुँचा था तो उसको नींद नहीं आ रही थी और वो घर की सफाई करने में लगा हुआ था। Want everything in order, neat and clean, even picture hanging on the wall slightly tilted must be adjust properly, ठीक है। तो ये हमारी आर्सेनिक की स्टोरी थी। तो I hope आप लोगों को समझ में आई होगी। अगर थोड़ा सा एक दो बार इसे रीडिंग दोगे तो आपको काफ़ी सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी। अब देखो आपको इतने की ही ज़रूरत है, ठीक है, एग्जाम के लिए, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इतने की ज़रूरत है, और इसी से मैं आपको आगे जाके पूरी ड्रग पिक्चर लिखना सिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो ध्यान से सारे बच्चे, स्किप नहीं करना कुछ भी। तो एक कंपैरिजन एंड कंपैरिजन देख लेते हैं पहले, ठीक है, आर्सेनिक का। तो एकोनाइट और आर्सेनिक ये दो medicine हमारी रेस्टलेस में भी हैं और फियर ऑफ डेथ भी दोनों में देखने को मिल रहा है। लेकिन जो डिफरेंस है वो कैसे हैं, कैसे आप एकोनाइट को आर्सेनिक से डिफरेंशिएट करोगे? तो अगर रेस्टलेसनेस की बात की जाए तो जो एकोनाइट वाला पेशेंट होता है वो बहुत ज़्यादा रेस्टलेस होता है, एक जगह से दूसरी जगह डोलता रहता है, इधर से उधर, इधर से उधर। क्यों? क्योंकि उसके अंदर एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है उसके अंदर, स्ट्रेंथ मतलब बॉडी उसकी स्ट्रांग होती है। लेकिन वहीं अगर बात करें आर्सेनिक की, तो आर्सेनिक की भी रेस्टलेस होता है, लेकिन उसकी बॉडी में जान नहीं होती, ठीक है, बॉडी उसकी बहुत ज़्यादा थकान भरी होती है, प्रोस्ट्रेटेड होती है। वो चाहता भी है अगर कहीं घूमना फिरना तो उसका बॉडी उसका साथ नहीं देती है, लेकिन मेंटली उसके मन में इतनी ज़्यादा उथल पुथल मची होती है कि कैसे शांति मिले उसके दिमाग को, ठीक है, दिमाग शांत नहीं बैठता है। तो याद रखना है रेस्टलेसनेस, एकोनाइट की बात करें तो इसमें भी रेस्टलेस है, लेकिन बॉडी के अंदर स्ट्रेंथ रहती है, एक जगह से दूसरी जगह घूमता रहता है। लेकिन आर्सेनिक की बात करें तो वो भी रेस्टलेस होता है, लेकिन बॉडी के अंदर एनर्जी नहीं होती, वो बहुत ज़्यादा वीक होता है। दूसरा, अगर बात करें एकोनाइट का फियर ऑफ डेथ और आर्सेनिक का फियर ऑफ डेथ, तो एकोनाइट का जो फियर ऑफ डेथ है, जिसमें एकोनाइट हमें, हमने देखा था कि predict the time of death, वो टाइम भी बता देता है कि जब जो आर वाली घड़ी है वो ट्वेल्व पर आ जाएगी और जो मिनट वाली घड़ी है वो हमारी सिक्स पर आ जाएगी या किसी पर भी आ जाएगी, उतने बजे मेरी डेथ हो जाएगी, ठीक है, ये बता देता है एकोनाइट। लेकिन आर्सेनिक कोई ऐसा टाइम नहीं बताता, वो ऐसा कहता है कि हाँ मैं मरने वाला हूँ, ठीक है, मैं कुछ टाइम में मर जाऊंगा, ठीक है, एग्जैक्ट पॉइंट नहीं बताता वो टाइम का, ठीक है, आर्सेनिक हमारा। लेकिन जब एकोनाइट होता है, जब वो ये सोचता, जब उसके अंदर फियर ऑफ डेथ आता है, तो उसे एक चीज और आती है साथ में, उसे ऐसा लगता है कि अगर मुझे सही ट्रीटमेंट नहीं मिला तो मैं मर जाऊंगा, और लेकिन अगर मुझे सही ट्रीटमेंट मिल जाता है तो शायद मैं बच जाऊं, ठीक है। इसलिए वो क्या करेगा, वो लोगों को बुलाना शुरू कर देता है, डॉक्टर को कॉल करेगा कि डॉक्टर जल्दी आओ, ठीक है, मैं मरने वाला हूं, मैं मर जाऊंगा, मुझे आकर बचा लो, ठीक है, ऐसा करेगा एकोनाइट। लेकिन आर्सेनिक ऐसा नहीं करेगा, ठीक है। आर्सेनिक को ऐसा लगता है कि अब मुझे कोई नहीं बचा सकता, ना ही डॉक्टर ना ही कोई इंसान, ठीक है, अब मेरा मरना जो है वो तय है, मेरी जो बीमारी है वो इनक्यूरेबल है, अब मुझे इस दुनिया में कोई भी दवाई काम नहीं करेगी मेरे ऊपर, इसलिए डॉक्टर को भी बुलाता नहीं है, ठीक है। हमारा ये जो आर्सेनिक है ये इंडिफरेंस टू रिकवरी में है, ठीक है, इंडिफरेंस टू रिकवरी मतलब इसको रिकवरी से ज़्यादा कुछ मतलब नहीं होता है। क्लिनिक पर आप कैसे पहचानेंगे ये जो रूब्रिक है इंडिफरेंस टू रिकवरी, मतलब इसमें क्या होगा, जब पेशेंट ये बोलेगा डॉक्टर साहब ये जो दर्द हो रहा है ना, आप बस इसे दूर कर दो, ठीक है, बीमारी तो धीरे धीरे जाती रहेगी, ठीक है, फियर ऑफ डेथ नहीं, मैं ये एक आपको अलग से चीज बता रहा हूँ, ठीक है, ये जो बीमारी है वो तो ठीक है आप धीरे धीरे करके करते रहना, लेकिन अभी मेरा ये दर्द जो है ये मुझे परेशान कर रहा है, इसको सही कर दो बस, ठीक है। डॉक्टर साहब ये खुजली सही कर दो, ये जो लाल कलर का दाग पड़ा हुआ है ये चलेगा मुझे, ठीक है, मतलब ये ठीक है आप ठीक करते रहना, धीरे धीरे दवाई देते रहना, लेकिन अभी जो खुजली हो रही है मेरे हाथ में इसको कैसे भी करके दूर करो बस, ठीक है, मतलब समझ रहे हो, उसे बीमारी के सही होने से मतलब नहीं है, उसको जो उस समय जो पेशेंट को जो परेशान कर रहा है सिम्टम, सिर्फ उससे मतलब है, ठीक है। तो इनडिफरेंस टू रिकवरी, ठीक है, रिकवरी मतलब होता है एकदम सही होना, उसे सही होने से मतलब नहीं है, उसे बस वो चीज हटा दो जो उसे अभी परेशान कर रही है, ठीक है। तो ये हमारा आर्सेनिक में मिलता है, अगर ऐसा कोई पेशेंट आपसे कहता है तो आप उसे आर्सेनिक दे सकते हैं। लास्ट में हम इसके थोड़े से रूब्रिक्स और देखेंगे कि और क्या-क्या अपने को क्लिनिक पे देखने को मिल जाएंगे, ठीक। ट्रायोस ऑफ रेस्टलेस की बात करें तो तीन है, एकोनाइट, आर्सेनिक, रस्टॉक्स, ठीक है। अरे अंकल रहने दो, रेस्ट कर लो, अरे for arsenic, uncle for aconite, रहने दो फॉर रस्टॉक्स और रेस्ट फॉर रेस्टलेसनेस, ठीक है, याद कर, कर लेना आप लोग ये। चलो अब आ जाते हैं सेकंड पार्ट और बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट, सब लोग ध्यान से, ठीक है, यहाँ पर मैं आपको ड्रग पिक्चर लिखना सिखाने वाला हूँ कि और भी जो medicine हैं उनकी ड्रग पिक्चर आप कैसे लिख सकते हो। बहुत ही ईजी होता है, थोड़ा सा अगर ध्यान दे के बैठोगे तो आपको बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा। ARSENIC ALBUM, सबसे पहले जब भी ड्रग पिक्चर लिखना होता है तो हमें एक 10-15 मिनट दे के जो हेडिंग्स हैं उनको सभी को याद करना पड़ेगा कि पहले हमें क्या लिखना है। जैसे प्रूवर, कॉमन नेम, फैमिली लिखेंगे, फिर हम उसका इंट्रोडक्शन लिखेंगे, क्लिनिकल लिखेंगे, पैथोजेनेसिस लिखेंगे, स्पीयर ऑफ एक्शन लिखेंगे, फिर गाइडिंग सिम्टम लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद में फिर पर्टिकुलर लिखेंगे, पर्टिकुलर के अंदर फिर अपने को आ, कुछ तीन चार पर्टिकुलर्स जो सिस्टम वाइज हैं वो लिखने पड़ेंगे। तो ये एक सीक्वेंस आपको याद होना चाहिए, पहली चीज। दूसरा, अब उनके अंदर अपने को मैटर फिट करना है बस, ठीक है। अब सबसे पहली चीज, आप हर एक जो गाइडिंग सिम्टम आएगा उसमें क्या लिखोगे, उसका प्रूवर, कॉमन नेम, फैमिली। अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इन तीनों में से जो याद आ रहा है उतना तो लिख ही देना। प्रूवर याद है तो खाली प्रूवर लिख दो, कॉमन नेम खाली याद है तो कॉमन नेम लिख दो, फैमिली याद है तो फैमिली लिख दो, ठीक है। अब हमने देखा डॉक्टर हैनीमन ने आर्सेनिक को वाइट ऑक्स दिया था, ठीक है। तो ये आप यहाँ से आपने लिख दिया STORY TRICK से। फैमिली अगर आपको ए एस टू ओ थ्री याद रख पा रहे हो तो ठीक है, नहीं याद रख पा रहे हो तो मत लिखना यहाँ पर। चलो इंट्रोडक्शन में मैंने जो इंट्रोडक्शन वाला जो पार्ट था, जो सेकंड पार्ट था हमारा जो अपलोड हो चुका है, उसमें मैंने आपको एक बेसिक फॉर्मेट दिया था इंट्रोडक्शन का हर एक medicine का। वो अगर आपको याद है और अगर, अगर आपको कुछ याद नहीं आ रहा है तो उसको लिख देना, ठीक है बच्चा लोग, गलत नहीं होगा। क्या there is several remedies derived, proved and established from dash kingdom. अब डैश मतलब ये मिनरल किंगडम को बिलोंग करता है तो यहाँ पर हमने मिनरल लिख दिया। प्लांट होता तो प्लांट किंगडम लिख देते, एनिमल होता तो एनिमल किंगडम लिख देते। तो आपको बस ये जगह भरनी है, बाकी फॉर्मेट सेम है, ठीक है। The most important of which is ARSENIC ALBUM, और उस किंगडम में से सबसे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट medicine है वो हमारी ARSENIC ALBUM है। इसकी जगह जो आपसे पूछी गई हो वो लिखना है। The hidden power of this remedy is unknown until doctor Hahnemann has aroused its curative power by potentization. इस medicine की जो हिडन पावर थी वो छुपी हुई थी, कब तक? जब तक कि उस medicine का प्रूवर जो होगा वो लिख दो यहाँ पर, जैसे इस medicine के डॉक्टर हैनीमन है, ठीक है। जब तक कि डॉक्टर हैनीमन ने उसकी अंदरूनी पावर को, क्यूरेटिव पावर को पोटेंटाइज करके नहीं निकाला था, ठीक है। तो यहाँ पर नैनिंग हो सकते हैं, हेरिंग हो सकते हैं, ना कोई भी हो सकता है यहाँ पर। तो जो प्रूवर है उसका नाम लिख दो, वो आपको STORY TRICK में से मिल जाएगा, ठीक। उसके बाद में जो सेकंड पॉइंट है, अगर आपको कुछ याद आ रहा है उस medicine के बारे में, अभी जैसे आपने एफएमटी में पढ़ा होगा आर्सेनिक क्या है, एक पॉइजन है, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो arsenic is a deadly poison which will be proved fatal even in trace amount, ठीक है। तो आपने ऐसा लिख दिया, तो आपका एक इंट्रोडक्शन की चार पांच लाइनें ड्रग पिक्चर में तैयार हो गई।
ठीक है, ये आपने कैसे लिखा है? आपने कुछ भी बुक से याद नहीं किया है बेटा, ठीक है, आपने ये मन से लिखा है और इसमें कुछ भी गलत नहीं है, ठीक है। ऐसे ही करके मैं आपको आगे दिखा लिखना सिखाता हूं। चलो क्लिनिकल वाले पार्ट पे आते हैं कि क्लिनिक पर ये medicine किन किन सिम्टमों में दी जाती है। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपसे ड्रग पिक्चर कितनी पूछी जाएंगी, दो या तीन बस, और वो भी कौन सी medicine पूछी जाएंगी, पॉलीक्रेस्ट medicine पूछी जाएंगी, ठीक है। पॉलीक्रेस्ट का मतलब जो बॉडी के लगभग सारे इंपॉर्टेंट पार्ट्स को, सिस्टम्स को कवर करती हैं, बीमारियों को कवर करती हैं, ठीक है। तो यहां पर आपको एक फिक्स पैटर्न कर लेना है, ठीक है। कोई भी ड्रग पिक्चर मुझसे पूछा जाएगा तो मैं कुछ बीमारियां यहां से शुरू करूंगा। हेडेक, वर्टाइगो, ब्रेन की लिख दो, ठीक है, सिर का दर्द होगा ही जब भी कुछ दिक्कत होगी तो, ठीक है। और हेडेक को हर एक medicine जो पॉलीक्रेस्ट होगी वो कवर करेगी करेगी, तो हेडेक, वर्टाइगो। नीचे आएंगे चेस्ट की थोड़ी सी लिख दो, cough, chest affection, heart affection, ठीक है, ऐसे करके हेडिंग्स वगैरह डाल दो, ठीक है। तो सबसे पहले headache, vertigo, cough, chest affection, heart affection, diarrhoea, dysentery, ठीक है। फीमेल्स में जाओगे तो फीमेल्स में amenorrhoea, dysmenorrhoea, menses problems, skin की अफेक्शंस, यूरिनरी अफेक्शंस, ठीक है, किडनी अफेक्शंस, ठीक है, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स, डाइजेशन, इंडाइजेशन वगैरह, डिस्पेप्सिया, ठीक है, अल्सर्स। तो जो मन में आए वो लिख देना बेटा, क्योंकि ये पॉलीक्रेस्ट रेमेडीज हैं, बॉडी के सारे स्पेस को कवर करती हैं, ठीक है। तो इसमें आप कुछ पाँच दस गिने चुने बीमारियां याद कर लेना, कोई भी आपसे ड्रग पिक्चर पूछी जाएगी उसमें ये लिखना है, ठीक है। ये आपका क्लिनिकल वाला पार्ट खत्म हो गया, सिंपल हो गया है आपके लिए। बुक से नहीं जा रहे हैं हम, बुक से नहीं, मैं आपको ऐसे ही लिखना सिखाऊंगा, क्योंकि बेटा एग्जाम में पास होना एक कला है, ठीक है। उस कला को आपको मास्टर करना पड़ेगा और उसी के लिए मैं आपके पास यहाँ हूँ, ठीक है। नॉलेज बुक से आएगी, बुक से पढ़ो बेटा, ठीक है। नॉलेज चाहिए आपको, बुक से पढ़ो, बुक्स में बहुत है, ठीक है। चार किताबें, दस किताबें पढ़ते रहो, नॉलेज आती जाएगी। ब्रह्मांड है homoeopathy, ठीक। स्पीयर ऑफ एक्शन की बात करेंगे तो ये किस पर काम करती है, कहाँ कहाँ पर काम करती है, तो मेन जो है पॉलीक्रेस्ट है, माइंड का एक लिख दो, ठीक है, म्यूकस मेम्ब्रेन, लंग्स, स्किन। देखो ऊपर हमने जो लिखे थे, ऊपर जो हमने सिम्टम लिखे थे ना कि जो है हेड हेडेक है, वर्टाइगो है, वो किसका है, माइंड का है। तो यहाँ पर आपको क्या लिखने हैं, आपको यहाँ पे अपने बॉडी के सिस्टम्स लिखने हैं, ठीक है, वो पार्ट लिखने हैं जिसको वो बीमारियां जिनमें हो रही हैं। तो अब जैसे हमने लंग्स के देखे थे तो लंग्स लिख दो यहाँ पे, म्यूकस मेम्ब्रेन में दिक्कत हो जाएगी, स्किन का देखा था स्किन लिख दो, liver, stomach, alimentary canal, nerve nervous system, blood joint, blood vessels वगैरह, ब्लड के अंदर जॉइंट्स, ठीक है। तो यहाँ पर आपको स्पीयर ऑफ एक्शंस में बॉडी के वो पार्ट्स लिखने हैं जहां पर ये medicine काम करती है। ऊपर हमने क्लिनिकल में वो बीमारियां लिखनी है जो कि क्लिनिक पर जब पेशेंट लेकर आएगा तो आपको ये medicine उनके लिए देनी है, ठीक है। स्पेयर ऑफ एक्शन में पार्ट्स लिखने हैं, तो यहाँ पर भी गिने चुने ऊपर से जो मेन मेन है वो याद कर लो, heart, lungs, mucous membrane, mind, skin, liver, है ना, जीआईटी वगैरह कुछ याद कर लो, गिने चुने छह सात, वो आपको हर एक ड्रग पिक्चर में लिखना है। पैथोजेनेसिस क्या होता है? पैथोजेनेसिस होता है कि ये जब medicine क्रूड फॉर्म में दी गई तो पेशेंट के अंदर क्या क्या बीमारियाँ इसने पैदा की थी। ठीक है, तो पहली चीज तो यही डाल दो कि पैथोजेनेसिस, ये जो medicine है वो एक पॉइजन है, ठीक है, और शरीर के अंदर ये जाके इरिटेशन करवाती है, ठीक, इरिटेशन करवाती है। अब सुनो ब-, मेरी बात, अब इसमें ये जो पैटर्न है it attack, it attack, it attack, it causes, it causes, तो यहाँ पर इट ये ऐसे करके ही आपको लिखने हैं, ठीक है। बेटर रहेगा कि आप पॉइंट में अगर अच्छे से आता है तो पॉइंट में लिखो, नहीं आता है तो पैराग्राफ, पैराग्राफ में लिख देना, ठीक है। It causes या फिर it attacks mucous membrane causing irritation and increase mucus production, ठीक है। क्योंकि देखो एक चीज याद रखो, जब ल-, ये जो medicine थी हमने देखा था किस चीज में अच्छा काम कर रही थी, एक बेसिक बेसिक आइडिया होता है हर एक बच्चे को कि आस-, आर्सेनिक है, आर्सेनिक सर्दी जुकाम में, बुखार में अच्छा काम करती है, ठीक है। वहीं सल्फर की बात करें तो स्किन की बीमारियों में अच्छा काम करती है, एंटीएम टार्ट, एंटीएम क्रूड वगैरह हैं, खांसी वगैरह में, लंग्स में अच्छा काम करती हैं। तो ये एक बेसिक आइडिया होता है। तो आपको medicine लिखते टाइम आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड अगर वहां पर है तो आपको रटने की जरूरत नहीं है, आप मन से आराम से इजीली लिख सकते हो, ठीक है। तो हमने बात की कि आर्सेनिक हमारी म्यूकस मेम्ब्रेन पे जाती है, इरिटेशन करती है, म्यूकस का सीक्रेशन करवा देती है, ब्रेन में जाएगी तो ये क्या कर रही थी, रेस्टलेसनेस, हमने देखा था कहानी में, देखा था ना कि नहीं देखा था ना, तो वहां पर क्या कर रही थी, रेस्टलेसनेस कर रही थी ब्रेन के अंदर जाके। स्किन की अगर बात करें तो स्किन में जाके मैक्सिमम इचिंग ही करवाती है, कोई भी बीमारी होगी स्किन की तो इचिंग तो फ्री में आती आती है। तो ये पॉइंट तो आपका एक कॉमन पॉइंट हो गया ना। हर एक पॉलीक्रेस्ट रेमेडी स्किन को कवर करती करती है, क्योंकि स्किन हमारी बॉडी का एक सबसे बड़ा सिस्टम है, ठीक है। तो it attack the skin and produces the violent itching, लिख दो। दूसरी आगे बात करें, it causes inflammatory swelling and causes pains. जगह में कहीं भी सूजन आ रही है, इन्फेक्शन हो गया है, तो शरीर में इन्फेक्शन वगैरह होंगे तभी तो बीमारियां पैदा हो रही हैं। तो ये जो कॉमन पॉइंट है, मतलब मेरा कहने का मतलब ये कॉमन पॉइंट्स हैं, कहीं भी आप इनको लिख सकते हो, ठीक है, गलत नहीं होंगे। It causes rapid emaciation of the body. Arsenic का पेशेंट पतला दुबला होता है तो यहाँ पे आप लिख दो, ठीक है। कैलकेरिया कार्ब का अगर आपको याद है तो वो मोटा मोटा होता है तो मोटा हो जाएगा वो, ठीक है। तो ये चीज आपको जो पॉइंट याद आए पैथोजेनेसिस में, मतलब लिखना क्या है कि ये medicine जब बॉडी क्रूड फॉर्म में दी जाती है तो क्या-क्या दिक्कतें पैदा करती है, ये होती है पैथोजेनेसिस, ठीक है। याद आ रही है तो बहुत अच्छा बात है, नहीं तो it causes, it causes करके ये दो तीन पॉइंट याद कर लेना और हर एक medicine की ड्रग पिक्चर में लिख देना, क्योंकि आपसे दो, एक या दो ही ड्रग पिक्चर पूछी जाती हैं आपके एग्जाम्स में। चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब यहाँ से एक बहुत अच्छा पार्ट आता है आपका, एक से डेढ़ पेज जो है वो मैं आपका यूं ही भरवा देता हूँ। अभी देखिए आपकी कॉपी का, एग्जामिनेशन कॉपी का कॉन्स्टिट्यूशन वाला पार्ट, अभी स्टोरी देख कर आए हैं। मेकअप ऑफ द बॉडी देखा था, पतला दुबला, टेम्परामेंट, साफ सफाई जरूरी थी, ठीक है, रिलेशन चली था, ठंडे पानी से नहला दिया था, उसका स्क्रू खुल गया था, ठीक है, और वो साइको हो गया था, उसने एसपी को जाकर टक्कर मार दी थी, कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है अलग से, आपको स्टोरी से ही ये मिल गया। आगे बढ़ते हैं, अब लिख दो यहाँ पर जो हमने स्टोरी के बाद में जो सिम्टम थे सारे लाइन से लिख देना, ठीक है। आपका एक से डेढ़ पेज तो उसी में भर जाएगा गाइडिंग सिम्टम्स में, ठीक है। तो जब यहाँ तक आप पहुंचोगे तो आप ये पाओगे कि कम से कम दो से ढाई पेज आपकी कॉपी का भर चुका है और हमें लगभग पाँच पेज के आसपास में एक ड्रग पिक्चर को लिखना होता है, ठीक है। अगर आप एक पाँच नंबर का क्वेश्चन लिख रहे हो तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा उसमें डेढ़ पेज, ठीक है। दो नंबर का लिख रहे हो तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा चार से पाँच लाइन, ठीक है, इतने में लिखना रहेगा। तो अब यहाँ से आपका दो से ढाई पेज भर गया है। अब आपको क्या करना है, अब आपको लिखना है पर्टिकुलर्स। लास्ट पार्ट ये जो आएगा पर्टिकुलर लाइन से चलेंगे। लेकिन इस medicine में अब चलो, अब मैं कॉमन वाला पार्ट थोड़ा सा हटा के, हर एक medicine का कुछ कॉमन पार्ट होता है, ठीक है, जो कि हर एक पर्टिकुलर में अप्लाई हो जाता है, ठीक है। वो चीज़ आपको अब ध्यान रखनी पड़ेगी, उसको आपको याद करना है और उसकी हेल्प से और STORY TRICK की हेल्प से आप सारे के सारे पर्टिकुलर लाइन से लिख पाओगे, ठीक है। चलो देख लेते हैं इसका जो medicine का कॉमन पार्ट है वो क्या है। कॉजेशन की अगर हम बात करें तो इस medicine में जो सारी बीमारियां हो रही हैं वो कोल्ड के एक्सपोजर से आने से, आइसक्रीम खाने से, ख़राब खाना खाने से, कोल्ड फूड को लेने से, इनसे दिक्कतें देखने को मिल रही हैं। तो ये कॉजेशन आप किसी भी बीमारी के कॉजेशन में लिख सकते हो, कारण में लिख सकते हो, ठीक है। टाइम की अगर बात करें तो मैक्सिमम जो दिक्कतें जो हैं वो बढ़ रही हैं, जो प्रॉब्लम आ रही है वो कब आ रही है, या मिड डे और मिड नाइट, ठीक है, या तो दोपहर में बारह से दो के बीच में, या एक से दो के बीच में, या फिर रात को, आधी रात को। तो ये, ये चीज़ आपको हर एक पर्टिकुलर में लिख सकते हो आप, चाहे वो हेडेक हो, डायरिया हो, अस्थमा हो, ठीक है, छाती में दर्द हो, एंजाइना पेन हो, कुछ भी हो, ठीक है। दूसरी बात, कोई भी बीमारी होगी, कोई भी पर्टिकुलर आप लिख रहे हो तो उसमें पेशेंट की जो माइंड की जो कंडीशन होगी वो सेम रहेगी। क्यों? क्योंकि वो आर्सेनिक का पेशेंट है भाई, तो उसकी जो सिम्टम होगी, वो जो सिम्टम आएंगे मेंटल वाले, वो सेम ही होंगे ना हर एक बीमारी के दौरान, ठीक है। तो इस पेशेंट में भी क्या होगा, the patient is very much restless, anguish and has fear of death in every disease, ठीक है। तो आप लिख दो पेशेंट हेडेक के दौरान रेस्टलेस रहेगा, डायरिया के दौरान रहेगा, अस्थमा में, पेन में बहुत ज़्यादा रेस्टलेस रहेगा, फियर ऑफ डेथ रहेगा, ठीक है, उसके मन में बहुत ज़्यादा फियर्स रहेंगे। और दूसरी चीज़ हमने ये देखा था, थकान भरा पेशेंट मिलेगा, उसके हर एक बीमारी के दौरान उसके अंदर बहुत ज़्यादा प्रोस्ट्रेशन हो जाएगा। तो ये भी आप याद कर लो, मतलब ये कॉमन चीज़ें हैं। ये अगर आपने इतना याद कर लिया है तो इससे आप सारे नीचे के पर्टिकुलर लिखने वाले हो। पर्टिकुलर्स को मैं कभी भी बुक से नहीं लिखता हूं बच्चा लोग, मैं उनको STORY TRICK और इनकी हेल्प से ही लिखना सिखा रहा हूं, क्योंकि मेरा काम है ईजी करना, ठीक है। सिर्फ बुक से टीप के और आपको पढ़ाना नहीं है मेरा काम, ठीक है, तो ये चीजें देखो, there is great prostration in every disease. और एमलोरेशन की बात करेंगे तो हीट इन जनरल हमने देखा था, उसका जो सिर था वो फ्रिज में था, बॉडी पूरी रूम में थी, रूम जो था वो गर्म था, फ्रिज जो था वो ठंडा था, तो उसकी पूरी बॉडी में हीट से उसे आराम मिलता है, लेकिन सिर दर्द में या फिर जो सिर वाली कंडीशंस में उसको ठंडे से आराम मिलता है। चलो ये अगर आपको पूरा बॉक्स याद है तो अब आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अब नीचे का पार्ट लंबा है काफी, लेकिन बहुत ही इजी है। ठीक, क्या करना है, हेडेक, ठीक है, अगर आप ये पूरा लिखोगे तो आपके दस पेज पहुंचेंगे आराम से। इसमें से जब आप जितना मतलब याद करते करते जब लिखोगे तो आप पांच पेज तक पहुंच पाओगे। ठीक है, हेडेक, लेकिन आप इतना आराम से लिख सकते हो। देखना आप, हेडेक लिखा आपने, causation exposure to cold, ice cream, decayed food, ये ऊपर से लिया है, कोई गलत नहीं है, बुक में चेक कर लेना। ठीक है, लोकेशन बात करेंगे तो जनरली लिखो फोर हेड या फिर all part of the head. ठीक है, करेक्टर की बात करेंगे कि सिर का कभी भी दर्द होगा तो ऐसा होगा एज if bast, फट जाएगा वो। ठीक है, चाहे किसी का भी सिर दर्द अगर याद नहीं आ रहा है तो ऐसा लिख देना कि pain is severe as if skull would be burst. ठीक है, कैंट, अब ये जो पॉइंट है ये मैंने कहाँ से लिया है, ये लिया है अपनी STORY TRICK से, लिख दो। Kent says that the patient want to keep his body in a hot room but head in refrigerator, क्योंकि सिर में दर्द हो रहा था। Burning pain relieved by heat except in head, this is very much peculiar character of the arsenic, लिख दिया। गलत साबित हो रहा है कि नहीं? ठीक है, मतलब गलत साबित कोई कर सकता है इसे? नहीं कर सकता, बिल्कुल सही है। मॉडलिटीज की बात करें, हम देख चुके हैं headache is aggravated by light, याद आ रहा है तो ठीक है, मोशन याद आ रहा है तो ठीक है, नहीं तो फ्रॉम 12 टू 2 पीएम, ठीक है, and goes up to 12 to 2 AM, 12 to 2 AM, मतलब दोपहर से लेके आधी रात तक, आधे दिन से लेके आधी रात तक इसको सिर का दर्द रहता है, या फिर आधे दोपहर में बढ़ जाता है या आधी रात को बढ़ जाता है, आप कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है, क्योंकि वो उसकी मॉडलिटीज हैं। कनकमिटेंट, सब में कनकमिटेंट आप सेम लिख सकते हो, क्योंकि माइंड की जो स्टेटस है, कंडीशन है, वो सेम रहेगी। क्या वो बहुत ज़्यादा रेस्टलेस रहेगा, एंग्विश रहेगा, फियर ऑफ डेथ रहेगी, ठीक है। और किसी किसी पेशेंट को नोजिया वॉमिटिंग देखने को मिलती है। Always chilly except in head, ठीक है, सब जगह ठंड लगेगी हेड को छोड़ के उसको, ठीक। तो ये पॉइंट अगर आपने देखो, मैंने कुछ भी नया नहीं लिखा, कुछ भी ज़्यादा ऐड, ऐड अप नहीं किया है इसमें, जो आपको ऊपर पढ़ाया उसी को बस आपको लिखने का तरीका बताया है, ठीक है। जीआईटी के सिम्टम्स पे आ जाते हैं आगे। जीआईटी की बात करें, स्टमक की बात करेंगे अगर हम, तो हमने भी देखा इसमें कॉजेशन वही exposure to cold, taking ice cream, decayed food, cold food etcetera, फलाना ढिमकाना, ठीक है। करेक्टर की बात करते हैं, करेक्टर देखो कुछ भी बच्चा लोग मैंने अलग से नहीं लिया, मैंने सब STORY TRICK में से लिखा है। Can't bear the smell, all discharges acrid, gastric जो डायरिया वायरिया हुआ था गंदा खाने से हुआ था। केंट साहब फिर से कुछ कहना चाहते हैं, सुन लो।
ठीक है, वो क्या कह रहे हैं कि इस बच, सिर जो अपना सिर है उसको फ्रिज में रखो, बॉडी को रूम में रखो, ठीक है, उसे जलन जो है उसमें आराम मिलेगा, पेट की जलन में भी आराम मिलेगा, चाहे सिर की हो चाहे कहीं की भी जलन हो, ठीक है। दूसरी बात करें, ये ये जो पॉइंट लिए हैं, ये जो नीचे वाले दोनों, ठीक है, ये पॉइंट लिए हैं कहाँ से, जो वो बॉक्स बना हुआ है कॉमन पर्टिकुलर वाला, तो patient is very much restless, anguish and has fear of death in every disease, there is great prostration in every disease, ठीक है, लिख दोगे इतना? अलग से भी आपसे अगर कोई पर्टिकुलर पूछा जाता है तो आपको ऐसे ही लिखना है, ठीक है। जीआईटी पूछ ले वो आर्सेनिक का, तो आपको ऐसे ही लिखना है जैसे मैं बता रहा हूँ, ठीक है। अभी तो आपका जीआईटी खत्म नहीं हुआ है क्योंकि उसमें सिर्फ स्टमक खत्म हुआ है, अभी भी पेट की ही दिक्कतें चल रही हैं। कॉलेरा की बात कर लेते हैं, तो कॉलेरा कैसे होगा? Cold ice cream, decayed food, cold food. Character की बात करेंगे तो ऑल डिस्चार्जेस, अब यहाँ पर ऑल डिस्चार्जेस मतलब किसकी बात हो रही है, स्टूल की बात हो रही है। कैसे होंगे, तो आपको ऑल डिस्चार्जेस नहीं लिखना है यहाँ पे, ये तो मैंने आपको लिखने देखने के लिए, समझाने के लिए लिख दिया है, ठीक है। तो आपको लिखना था stool is acrid, putrid, dark and offensive with cadaverous odour, थकान हो जाएगी बहुत ज्यादा, ग्रेट प्रोस्ट्रेशन, ठीक है, लिख देना, बहुत इजी है। कॉल सॉरी डायरिया, डायरिया की बात करें तो ये जो फॉर्मेट है, ये जो आपने इंट्रोडक्शन का जो सेकंड वाला लेक्चर था वहां से ही फॉर्मेट लिया गया है बच्चा लोग, ठीक है। तो बहुत सारी चीजें तो आप उसी के द्वारा भी लिख पाओगे, तो वो फॉर्मेट जरूर देख लेना, वो आपको डीपी लिखने में बहुत ज्यादा मदद करेगा, ठीक है। कॉजेशन की बात करें, लिख दो वही, ठंडा पानी, ठंडी आइसक्रीम, गंदा खाना, ठीक है। सेंसेशन की बात करते हैं तो पेट में भारीपन रहेगा, हवा हवा निकलेगी, ठीक है। बस्टिंग बिफोर स्टूल, जब भी आपको डायरिया लगता है तो इमेजिन कर लो, ठीक है, डायरिया जब भी होता है तो जब स्टूल जाने वाले होते हैं उससे पहले पेट में मरोड़ उठ रहे हैं, रंबलिंग, गर्गलिंग, भारीपन हो रहा है, जलन हो रही है, ठीक है, rumbling, gurgling, gurgling, heaviness, burning and pain, ये आप सबके स्टूल में लिख सकते हो, सॉरी डायरिया में लिख सकते हो, ठीक है। तो ये चीजें याद करो, तो बेटा कुछ तो याद करना पड़ेगा ना बेटा। चलो ड्यूरिंग स्टूल की बात करें, स्टूल के दौरान क्या होगा, तो स्टूल के दौरान दर्द भी देखने को मिल सकता है, जलन हो सकती है, इचिंग हो सकती है, ठीक है। अब जब पूरा पानी पानी निकलता है तो हो सकता है फ्लैटस मोर, लेस स्टूल, दर्द वगैरह देखने को मिल सकता है। And very much restless, anguished and fear of death, ये चीजें ऐड कर देना साथ में। ये जो दो पॉइंट लिए हैं मैंने, ये कहाँ से लिए हैं, ये जो अपना जनरल वाला करेक्टर जो था इंट्रोडक्शन पार्ट टू से, ठीक है, और ये जो पॉइंट है ये नीचे मैंने जोड़ दिए हैं उसी के अंदर कि स्टूल के दौरान जो पेशेंट है वो बहुत ज़्यादा रेस्टलेस रहेगा, परेशान रहेगा, उसके मन में फियर ऑफ डेथ रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं, आफ्टर स्टूल क्या होता है, थक जाते हो ना, एनर्जी तो आती नहीं है आपको, ठीक है, किसी को नहीं आती है एनर्जी स्टूल करने के बाद में डायरिया के दौरान, तो प्रोस्ट्रेशन, फटीग, एग्जॉशन, ठीक है, पेशेंट बेड पे पड़ा रहेगा, उठने की हिम्मत नहीं होगी, एक्सटेंड करना चाहो तो वो आपकी मर्जी है।
दूसरा करेक्टर ऑफ स्टूल कैसा देखने को मिलेगा, हेडिंग हेडिंग तो बच्चा लोग आपको याद करनी पड़ेंगी। जैसे इसमें हमने हेडेक लिखना है, जीआईटी लिखना है, उसके अंदर अपने को स्टमक लिखना है, कॉलेरा लिखना है, ये तो कुछ तो याद करो। गिनी चुनी सात से आठ medicine होती हैं आपके syllabus में जिनकी ड्रग पिक्चर पूछी जाती है, ठीक है, उनको आपको अलग से तैयार करना रहेगा इस तरीके से बस, ठीक है। बाकी की आप STORY TRICK करो और उसका जो इंपॉर्टेंट पर्टिकुलर है वो कर लो, आपका एग्जाम क्लियर अच्छे नंबरों से, ठीक। करेक्टर ऑफ स्टूल की बात करेंगे तो जब भी डायरिया होता है तो क्या उसमें हार्ड आती है? नहीं, पानी पानी निकलता है सब, बहुत सारा पानी निकलता है, बदबू तो फ्री में आती ही आती है, तो watery profuse offensiveness with undigested food particle, undigested ही निकलता है। कलर की बात करेंगे तो देखो स्टूल का कलर येलोइश होता है, ठीक है, कभी-कभी ग्रीनिश हो जाता है, तो येलोइश लिख देना आप, तो सीधा कुछ याद नहीं आ रहा है तो। मॉडलिटीज हम देख चुके हैं, आपको अलग से कुछ देखना नहीं है। आधी रात या आधा दिन, मतलब दोपहर का समय। आराम कैसे मिलेगा? आराम करो बेटा, ठीक है, रेस्ट करो, खा-, हल्का खाना खाओ, ठीक है, मन से भी लिख दोगे तो कोई गड़बड़ वाली बात नहीं है। तो डायरिया बहुत ईजी था लिखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे है हमारा रेस्पिरेटरी सिम्टम्स की बात कर लेते हैं। तो अस्थमा, अस्थमा की अगर बात करें तो अस्थमा का कॉजेशन वही है, ठंडा पानी पी लिया, ठंडी आइसक्रीम खा ली, गंदा खाना खा लिया, ठीक है, ठंडा खाना खा लिया। चलो अब इसमें भी वही आपको लिखना आना चाहिए। देखो ऑल डिस्चार्जेस मतलब किसकी बात हो रही है, स्पुटम की बात हो रही है, ठीक है। कैसा होगा, are acrid, putrid, dark and offensive with cadaverous odour. तो वहां पर भी आपको लिखना क्या है, sputum are acrid, putrid, dark, या फिर mucus are acrid, putrid, dark and offensive, ठीक है, लिख देना, ठीक है। अब जब इसको अस्थमा होगा, अस्थमा के दौरान इसको कैसा लगेगा कि कहीं मैं मर ना जाऊं, फियर ऑफ डेथ, सब में फियर ऑफ डेथ मिलेगा, इतनी और थकान मिलेगी। तो वही पॉइंट आपको सारे वहां से उठा के दोबारा लिखने हैं। Arsenic patient has a great fear of death, think that he is incurable, the disease is fatal and it is usually, uh, sorry, it is useless to take medicine. Medicine लेने का कोई मतलब नहीं है, मैं मरने वाला हूँ, बहुत ज़्यादा थकान हो जाएगी, मेंटली रेस्टलेस रहेगा, फियर ऑफ सफोकेशन लिख दो, अस्थमा है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपने लिख दी। मॉडलिटीज़ की बात करें तो आ, दोपहर का समय या फिर आधी रात या आधा दिन, बारह से दो का एएम या बारह से दो का पीएम। एमलोरेशन कैसे मिलेगा, हमने देखा था हेड को छोड़ दो तो पूरी बॉडी में आराम किससे मिल रहा था, हीट से, तो relieved by heat in general, ठीक है। वेरी सिंपल पार्ट चल रहा है, मुझे नहीं लगता कि, अ, इस वीडियो को देखने के बाद में आप आर्सेनिक की डीपी ना लिख पाओ, ठीक है। कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम की बात कर लो, ठीक, तो दो heart palpitation, Hering says that arsenic will be great use in angina pectoris. Angina page is wor-, uh, pain is worse from twelve to two A M. Patient is very much restless, anguished during pain. अब कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में मैंने थोड़ा सा जोड़ दिया है कि यहाँ पे इसको घबराहट होती है, पाल्पिटेशन होते हैं, ठीक है, उसको छाती में दर्द देखने को मिलता है। और छाती का दर्द कब बढ़ेगा, बारह से दो ए एम के बीच में, रात के समय देखने को मिलता है। पेशेंट उस समय कैसा रहेगा, बहुत ज़्यादा बेचैन रहेगा, रेस्टलेस रहेगा, उसे फियर ऑफ डेथ रहेगा।
जोड़ के लिख दो, ठीक है, वेरी सिंपल। इंटरमिटेंट फीवर की बात कर ले, हेडिंग आपको याद करनी है बच्चा लोग, याद रखना, ठीक है, हेडिंग याद कर लेना सारी है। इंटरमिटेंट फीवर की बात करते हैं तो इंटरमिटेंट फीवर क्या होता है, जो एक पीरियड के दौरान आता है। हमने देखा था कि यहाँ पे जो एसपी था वो कब आया था, एक साल बाद, ठीक है। तो यहाँ पर भी पेशेंट जो है इसके जो बुखार वगैरह आए हैं वो एक एक साल में रिपीट होते हैं, छः छः महीने में रिपीट होते हैं, या फोर्टीन फोर्टीन डेज में रिपीट हो रहे हैं, मतलब एक फिक्स्ड ड्यूरेशन के दौरान अगर रिपीट हो रहे हैं तो वो हमारे इंटरमिटेंट फीवर कहलाते हैं। तो ये आर्सेनिक में देखने को मिलता है। दूसरा, इसका जो फीवर वगैरह होगा वो कब बढ़ जाएगा, ऑल सिम्टम की जगह फीवर लिखना है, ठीक है, कंप्लेंट्स की जगह फीवर लिखना है, ये आपको लिखना पड़ेगा, ये तो मैंने आपको लिखना सिखा रहा हूँ, ठीक है। ये जो ऑल सिम्टम्स हैं, कंप्लेंट्स हैं, इनकी जगह सबकी जगह फीवर लिख दो। तो all symptoms are aggravated at mid day and mid night, 1 to 2 A M और P M. The patient is very much restless, anguish and has fear of death is very in every disease, ठीक है। प्रोस्ट्रेशन देखने को मिल जाएगा बुखार के दौरान बहुत ज़्यादा, सिंपल, ठीक है। ये चार पांच पॉइंट लिख दोगे तो आपका आधा पेज भर जाएगा। आगे बढ़ो, जनरल मॉडलिटीज लिख दो कि भैया एग्रावेशन किससे हो रहा था, इतनी बार तो देख लिया है, mid day and mid night में 12 से 2 के बीच में, पीएम हो या एएम हो, आराम कैसे मिल रहा था उसको, हीट से, ठीक है, सिर्फ हेड को अगर छोड़ दिया जाए तो, ठीक है, तो गर्म खाएगा गर्म पिएगा तो उसे आराम मिलेगा। और साथ ही साथ ये तो टाइम, टाइम ड्यूरेशन हो गया था। दूसरा, ठंडी चीज़ें, ठंडा खाना, सड़ा हुआ खाना, ठीक है, इन सब से उसको दिक्कत हो रही थी, तो यहाँ पर आपको जनरल मॉडलिटीज में वो भी लिख देना है और आपकी medicine का medicine जो है वो फिनिश हो जाएगी, ठीक है। अब आपके ऊपर है कि आप इसमें से कितना लिख पाते हो, सीधी सी बात है, ठीक है। यहाँ तक इतना हेल्प मैं आपकी कर सकता हूँ, ठीक। I hope आप लोगों को इतना समझ में आया होगा यहाँ तक का लेक्चर थोड़ा सा लंबा है आज का, लेकिन डटे रहना बच्चे लोग, ठीक है। एक पार्ट और रह गया है हमारा, आज हम एक चीज़ और देखेंगे कि कैसे अपने को इसका जो माइंड वाले सिम्टम्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं और वो उसमें आपको मज़ा आएगा, तो सुनना सभी लोग, ठीक है। यहाँ से वीडियो कट मत करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये पार्ट हमने देख लिया पूरा, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे हम और आगे जाकर देखेंगे कि इसका क्लिनिक पर आपको ये medicine कैसे पहचाननी है, ठीक है। फिजिकल सिम्टम्स पे मैं इतना ध्यान नहीं दूंगा क्योंकि ये जो medicine हैं पॉलीक्रेस्टिन का माइंड ही इतना प्रोमिनेंट होता है कि अगर आपने मेंटली पेशेंट को माइंड के सिम्टम्स भी पहचान लिए तो medicine आपका बहुत अच्छा काम करेगी, ठीक है। और क्योंकि मैं सैगल मेथड को फॉलो करता हूँ, माइंड टेक्निक को फॉलो करता हूँ, तो मेरा ये मानना है कि माइंड सिम्टम्स ही बॉडी के मेन सिम्टम्स हैं। अगर आपको बस उन पर कमांड, आपको कमांड होनी चाहिए कि उनको कैच कैसे करना है, ठीक है। तो अगर थोड़ा सा फिजिकल की बात करें तो कुछ चीज़ें अगर हम medicine का याद रखें, जैसे कि एक मॉडलिटीज़, मॉडलिटीज़ हर एक medicine की इंपॉर्टेंट होती है, उसका जो फिजिकल मेकअप है वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, ठीक है। यहाँ पर जब आप माइंड के सिम्टम नहीं ले रहे हो, पूरा एक क्लासिकल homoeopathy कर रहे हो या फिर थेरापेटिक कर रहे हो, तो आपको ये सारी चीज़ें ध्यान देनी पड़ेगी। तो अगर हमने पहली चीज़ अगर हम बात करें कि पेशेंट जब क्लिनिक पर आया तो उसके लुक से आपने पहचान लिया, अरे ये तो पतला है, है ना, पतला दुबला इंसान है, हो सकता है कि आर्सेनिक हो, ठीक है, ये चीज़ हो गई। दूसरा, मॉडलिटीज़ बहुत काम की होती हैं, ठीक, मॉडलिटीज़ आपको याद रखने हैं, तो इसका हम इतनी बार अभी तक रिपीट कर चुके हैं कि भैया कब उसको दिक्कत हो रही थी, दिन में दिक्कत हो रही थी, ठीक है, दोपहर में या फिर आधी रात में, 12 से 2 दिन का या फिर 12 से 2 रात का, तो मिड डे या मिड नाइट अगर ये देखने को मिल रहा है, डॉक्टर साहब रात को ही सो तो जाता है लेकिन रात को 12-1 बजे जाके इसको ऐसी खांसी शुरू होती है कि पूरा घर जग जाता है, ठीक है, हाँ, और ये डेली का है सर, ठीक है, बाकी शाम को ठीक रहेगा, सुबह भी ठीक रहेगा, या तो दोपहर में इसको खांसी होगी या फिर रात को जाके इसको खांसी शुरू हो जाती है। और जो इसका बलगम निकल निकलता है वो इतना गंदा निकलता है कि बाथरूम में अगर ये जाकर और निकाल कर आता है तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा स्मेल आ रही होती है, या फिर इसको डायरिया जब होता है तो इतनी गंदी स्मेल होती है कि डॉक्टर साहब अगर ये वॉशरूम से आता है तो हम जाके 4 बाल्टी डालते हैं तब जाके वो स्मेल ख़त्म होती है, वरना इसकी जो स्मेल है वो पूरे घर में फैल जाती है, हम सब लोगों को घर से बाहर निकलना पड़ता है, इतनी गंदी स्मेल होती है, ठीक है। तो ये चीज़ थी। बाकी चीज़ हमने देखी कि पेशेंट को अगर सिर का कोई भी दिक्कत हो रही है, सिर में हेडेक वगैरह है या कोई भी इशू हो रहा है, तो उसको हेड को कोल्ड में अप्लाई करने से या फिर हेड को कोल्ड चीज़ें प्रोवाइड करने से, रखने से कोल्ड में उसको आराम मिलता है। वहीं अगर पूरी बॉडी की बात करें तो उसमें हीट से आराम मिलता है, पूरी बॉडी में बर्निंग देखने को मिलेगी, जलन देखने को मिलेगी, ठीक है। दूसरा प्रोस्ट्रेशन भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है पेशेंट के अंदर, हर एक बीमारी के अंदर, ठीक है। मैं आपको कोई पर्टिकुलर बीमारी नहीं बता रहा हूँ, ठीक है, कुछ भी लेकर आया है, अगर पेशेंट के अंदर ये मॉडलिटीज मिल रही हैं, बहुत ज़्यादा थकान मिल रही है, दिखने में पतला दुबला है पेशेंट, ठीक है, और उसके अलावा थर्स्ट की बात करें तो इसकी जो प्यास होती है वो कैसी होती है, सिप ऑफ वाटर, थोड़ा थोड़ा करके पीता है, थोड़ी थोड़ी देर पर जब भी इसको जलन महसूस होती है पेट में उसमें तो थोड़ा सा पानी पीता है, फिर अंदर चला जाता है। क्योंकि क्या होता है कि ज़्यादा पानी ये पी नहीं पाता, वो जनरली ऐसा होता है कि वो एकदम से बॉडी एक्सेप्ट नहीं करती है और वो निकाल देती है, इसलिए ये पानी जो है वो सिप सिप करके पीता है, थोड़ा थोड़ा करके पानी पिएगा, अभी पिएगा फिर थोड़ी देर बाद फिर से पिएगा, इस तरीके से ये पेशेंट के अंदर देखने को मिलता है। फिजिकल इसके बहुत सारे हैं, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें हैं इसकी जो हमने ऊपर अपने पर्टिकुलर्स में कवर किया है, STORY TRICK में कवर किया है, वही सारी चीज़ें रिपीट होती हैं। लेकिन अब थोड़ा सा मैं इसका माइंड वाले सिम्टम्स को लेकर आपको कुछ चीज़ें समझाना चाहता हूँ कि क्लिनिक पर आपका जो पेशेंट आएगा, जब वो आपसे बातें करेगा तो किस तरीके की बातें रहेंगी और आपको कैसे पहचानना है कि वो पेशेंट जो है वो आर्सेनिक का है। तो जब भी पेशेंट आपके क्लिनिक पर आता है तो वो एक एनर्जी लेकर आता है, या तो वो पॉजिटिव एनर्जी होगी या तो वो नेगेटिव एनर्जी होगी, ठीक है। मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव का मतलब क्या है कि आप जैसे उसको देखेंगे, अरे यार आ गया फिर से, अब ये दिमाग खाएगा, है ना, पूछेगा कि मैं सही क्यों नहीं हो रहा हूँ डॉक्टर साहब, इतने दिन हो गए, आपकी दवाई तो काम ही नहीं करती है। मतलब उसके डॉक्टर के मन में एक नेगेटिविटी आ जाती है उसको कि इसको कैसे भी करके जल्दी से यहाँ से हटाना है, ठीक है। और एक होते हैं, और डॉक्टर साहब नमस्कार नमस्कार, कैसे हैं सर, अरे सर आप हमें कल वहाँ दिखे थे, वहाँ क्या खा रहे थे, गोलगप्पे खा रहे थे क्या? तो मतलब एक अच्छा माहौल लेके आते हैं, एक पॉजिटिविटी लेकर आते हैं कि जिनसे आपको भी अच्छा लगता है बात करना, ठीक है, आपको भी अच्छा लगता है। वो जाते हैं तो एक अच्छे वार्म वेलकम वगैरह देते हैं जब आप आते हैं उनके पास मिलने या तो ये चीज़ें, ठीक है। तो आर्सेनिक एक नेगेटिविटी लेकर आता है, तो वहाँ से आपको थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट हो जाएगा कि हाँ ये नेगेटिव इंसान है, मज़ा नहीं आ रहा है इसके साथ में बात करने में, तो वो आर्सेनिक हो सकता है। चलो ये चीज़ पहली पॉइंट आपने क्लिनिक पर घुसते ही देख लिया, फिजिकल आपने देख लिया था, ठीक है। दूसरी बात, फास्टिडियस एक बहुत बड़ा रूब्रिक है जो कि लगभग हर एक स्टूडेंट को जब भी आप स्कूल में पढ़ रहे होते हो तो आपको समझाया जाता है कि फास्टिडियस होगा आर्सेनिक का पेशेंट, मतलब क्या होगा कि उसे सब साफ चाहिए, कुछ भी उसके रूम में कुछ भी गंदा संदा नहीं होना चाहिए, जो चीज़ जैसी है वहीं की वहीं हो, ठीक है। गंदा होता है तो उसे दिक्कत होती है, वो सफाई करता रहता है, यस करेक्ट, ठीक है। ये फिजिकल लेवल पर होता है, लेकिन अगर थोड़ा सा माइंड लेवल पर जाएं तो माइंड लेवल पर भी वो वैसा ही होता है, मतलब उसको चीज़ें क्लियर चाहिए। कैसे क्लियर चाहिए कि अगर उसके जीवन में कोई मैटर चल रहा है, कोई दिक्कत आ गई है, तो वो कोशिश करेगा कि पहले इस मैटर को सॉल्व किया जाए फिर मैं कुछ आगे बढ़ूंगा। जब तक वो चीज़ सॉल्व नहीं हो जाती है वो कि-, उसका किसी दूसरी चीज़ में मन नहीं लगता, ठीक है, किसी और दूसरी चीज़ में उसका मन नहीं लग पाता, मतलब वो तब तक रेस्ट नहीं कर पाता जब तक कि जो चीज़ें हैं वो, अ, अपनी जगह पर वापस नहीं आ जाती। Rest can not when things are not in proper place. बच्चा लोग ये रूब्रिक्स हैं, ठीक है, ये सारे रूब्रिक्स हैं। सिंथेसिस का एक ऐप है, आप उसे डाउनलोड कीजिएगा फ़ोन में, ठीक है, जो कि शायद मेरे ख्याल से अगर प्ले स्टोर से आप करेंगे तो वो पेड रहता है, लेकिन वो उसका क्रैक्ड वर्जन भी मिल जाता है, तो आपके सीनियर वगैरह जो हों उनके पास होते हैं, ठीक है, जो इंटर्नशिप में होते हैं उनके पास किसी ना किसी के पास मिल जाएगा, उनसे एक फ़ाइल लेके उसे इंस्टॉल करो, इन रूब्रिक्स को डालो उनके अंदर, इनके अंदर कौन-कौन सी medicine है वो देखो, उनको स्टडी करो, ठीक है। तो ये सारे जो रूब्रिक्स जब आप डालेंगे, ये माइंड सेक्शन के रूब्रिक्स हैं, ठीक है, जब इनको डालेंगे तो उन सब के अंदर आपको आर्सेनिक देखने को मिलेगी, उन्हीं की हेल्प से मैं आपको ये medicine समझा रहा हूँ, ठीक है। तो rest can not when things are not in proper place, मतलब क्या है कि जैसे मान लो कि आपने अपना एक आ, पेन किसी को दे दिया था जो कि बहुत अच्छा पेन था, आपका सौ रुपये का पेन था। अब क्या हो गया, वो जो आपने जिसको पेन दिया है, अब वो आपका, आप परेशान हो रहे हो, मतलब एक तरीके से कि वो पेन तो ले गया है, अब दे के जाएगा कि नहीं दे के जाएगा, कहीं वो भूल ना जाए, कहीं वो अपनी जेब में रखे अपने घर ना चला जाए। तो जब तक वो पेन आपका आपके पास वापस नहीं आ जाएगा, आपके दिमाग में उथल पुथल मची रहेगी, ठीक है। ये माइंड लेवल पे हो गया। फिजिकल लेवल पे क्या हो गया कि आपके मान लीजिए कोई एक गम, एक पॉट था, फ्लावर पॉट, वो टेबल पर रखा हुआ था, ठीक है, वो साइड में हो गया है कहीं, ठीक है। अब जब तक आप उसे वापस वहीं की वहीं नहीं रख दोगे आपको चैन नहीं आएगा। आपकी कोई तस्वीर गायब हो गई है, ठीक है, सफाई कर रहे हो, आपका आपकी चीज़ें तितर बितर पड़ी हुई हैं, जब तक आप उन्हें वापस वहीं पर जहाँ पर वो थी नहीं रख दोगे, आपका जो फिजिकल बॉडी है वो रेस्ट नहीं करेगी, ठीक है। चाहे आप बीमार हों चाहे कुछ भी हो, तो पेशेंट बीमारी के दौरान भी काम करता रहता है। क्यों? क्योंकि डॉक्टर साहब अगर मैं काम नहीं करूंगा या करूंगी, ठीक है, और इस पूरा जो रूम है वो ऐसे गंदा पड़ा रहेगा, तो मुझे लगता है कि मैं और ज़्यादा बीमार हूँ, ठीक है, इसलिए चाहे मैं दर्द हो रहा हो चाहे कुछ भी हो रहा हो, मुझे काम करना है तो करना है, सिंपल सी बात। ठीक है, तो rest can not when things are not in proper place और फास्टिडियस ये हो गया हमारा। ठीक, आगे बात करते हैं। अब क्योंकि हमने देखा है कि ये एक नेगेटिव एनर्जी अपने अंदर कैरी करता है, तो ये जो पेशेंट होता है ये डिक्टेटोरियल होता है। डिक्टेटोरियल का मतलब क्या होता है? डिक्टेटर, तानाशाह। ठीक है, तानाशाह होता है। ये अपने घर वालों पर कमांड करेगा, घर वालों पर अपने हुक्म चलाएगा। ठीक है, अपनी वाइफ के ऊपर, बच्चों के ऊपर कि मेरे लिए जाओ पानी लेकर आओ। ठीक है, वाइफ को बुला लेगा, आओ मैं थक गया हूँ बहुत ज़्यादा, मेरे पैर दबा दो। ठीक है, और दबाते रहेंगी वो काफ़ी अंदर, बच्चों से काम करवाएगा, घर वालों से काम करवाएगा। तो डिक्टेटर होता है एक तरीके से, तानाशाह टाइप का होता है, जिससे इसके घर वाले बहुत परेशान होते हैं। ठीक है, घर वाले सोचते हैं कि कब यहाँ से निकले, कब यहाँ से ऑफिस जाए तो हमें राहत मिले, क्योंकि जब तक वो घर में रहता है वो सबकी नाक में दम करके रख देता है। अरे ये ग-, जाला लगा हुआ है यहाँ पे, हैं सुस्मिता क्या कर रहे हो, ये साफ सफाई क्यों नहीं की है आपने? ठीक है, तो जाला लगा हुआ है, कहीं कुछ पड़ा हुआ है, कहीं तो, तो डांटता रहेगा, चिल्लाता रहेगा बच्चों को, वाइफ को, सबको। तो घर वाले चाहते हैं कि यहाँ से निकल जाए, ठीक है, जल्दी से ऑफिस जाएं और हमें शांति मिले। तो इस तरीके के जो पेशेंट होते हैं वो आर्सेनिक पेशेंट होते हैं, याद रखना, बहुत बहुत सारी जगह आपको मिल जाएंगे। डिक्टेटोरियल होते हैं, सेल्फिशनेस देखने को मिलती है इनके अंदर। मतलब इनको अ, अगर बीवी की तबीयत खराब है, ठीक है, उससे पैर दबा रहा है ये इंसान, तो उसको मतलब नहीं है कि उसकी तबीयत खराब है, उसको ये मतलब है कि मुझे पैर दबाने हैं अपने, ठीक है, मेरा काम होना चाहिए कैसे भी करके, ठीक है, सामने वाला चाहे बीमार है, चाहे उसको कैसी भी कंडीशन में चल रहा है वो, ठीक है। तो सेल्फिशनेस देखने को मिलती है पेशेंट के अंदर, ठीक है। ये अपना वहां पर अगर इलाज लेने आया है, ठीक है, आपके पास, और साथ में कोई अटेंडर है, इसके अटेंडर ने अगर बोलना शुरू किया, अरे डॉक्टर सर थोड़ा म-, अ, मुझे भी बीमारी है, या मान लीजिए अटेंडर को लेकर आया था इलाज के लिए, खुद ये अटेंडर बनकर आया था साथ में, पेशेंट के साथ में खुद आया था, लेकिन जो हमारा पेशेंट है मेन, उससे डॉक्टर बात कर रहा है और ये बीच में टांग अड़ाने लगा, अरे सर मुझे भी देख लो थोड़ा सा, मुझे भी ये दिक्कत होती है, अरे तुम बाद में दिखा देना यार, तुम बाद में दिखा देना, कोई दिक्कत नहीं, मुझे अभी सर मुझे पहले देख लो, ठीक है। तो मतलब सेल्फिशनेस देखने को मिलती है इसके अंदर, ये अपना अपना सोचता है, ठीक है। बाइटिंग टम्बलर, बाइटिंग टम्बलर ये बहुत देखने को मिलता है, ये जनरली तब जब पेशेंट बहुत ज़्यादा बीमार होता है, ठीक है। और क्या करता है कि जो इसकी सेवा कर रहा है, टम्बलर मतलब एक पतीला टाइप का, उसे ही चबा लेता है, मतलब काट काट लेता, कहावत टाइप की है ये, ठीक है, कि उसी पतीले को काटना जो कि तुम्हारा पेट भर रहा है, ठीक है, जिससे तुम पानी पी रहे हो, जिससे खाना खा रहे हो, ठीक है, उसी बाउल को तुम काट भी रहे हो, ठीक है। बाइटिंग टम्बलर मतलब कि वो लेडी या फिर वो पर्सन जो आपकी सेवा कर रहा है पूरे दिन, आप उसी पे चिल्लाते रहते हो, तो ठीक से नहीं करता, तेरे पानी मंगाया था मैंने, एक घंटा हो गया, मतलब पाँच मिनट पहले ही पानी मंगाया उसने कि पानी लेकर आना, है ना, वो मुश्किल से एक मिनट अगर लेट लेट हो गया तो इतनी देर हो गई तुम्हें पानी लेकर नहीं आए, ठीक है, ना रहे हो, निकम्मे हो, ठीक है, मेरी कोई सेवा ही नहीं करता, बल्कि वो इंसान पूरे दिन उसकी सेवा में लगा रहता है, ठीक है, उसके लिए वो पूरा जीवन अपना समर्पित कर देता है। लेकिन आर्सेनिक के पेशेंट को ऐसा उसी को ही चिल्लाता रहेगा, उसी को ही डांटता रहेगा, गालियां देता रहेगा। तो बाइटिंग टम्बलर इसका मतलब होता है। बाइटिंग टम्बलर जब आप डालेंगे वहाँ पर सिंथेसिस के अंदर, रिपर्टरी के अंदर, तो आपको वहाँ पर आर्सेनिक medicine मिल जाएगी। ठीक है, ये चीज़ हो गया। अब ये चाहता है carry desire to be carried constantly. देखो carry desire to be carried, इसके फिजिकल में भी मतलब होता है और मेंटल में भी, माइंड में भी मतलब होता है। अब फिजिकली अगर हम बात करें तो कैरी डिजायर टू बी का मतलब क्या होता है? कैरी डिजायर टू बी का मतलब होता है कि मुझे गोद में लेके कैरी कर लो। ठीक है, बच्चा होता है छोटा, छोटा बच्चा होता है, अगर आप उसे गोद में लेकर ये खिलाते रहोगे थोड़ी देर तक, ऐसे करते रहोगे तो वो चुप रहेगा। कॉन्स्टेंटली उसको कैरी करे रहोगे तो चुप रहेगा। जैसे ही आप उसको लिटा दोगे बिस्तर पे वो रोना शुरू हो जाता है। ठीक है, ये फिजिकल लेवल पे मैंने बता दिया carry desire to be carried constantly. अब अगर माइंड लेवल पे अगर बात करें तो ये पेशेंट कैरी होना चाहता है किसी ना किसी के ऊपर। मतलब जैसे जब वो बीमार है तो वो कैरी किसके ऊपर है? अपनी वाइफ के ऊपर जो उसकी सेवा कर रही है, ठीक है, उसके ऊपर है, और वो चाहता है कि वो हमेशा मेरी सेवा में लगी रहे। कैरीड कॉन्स्टेंटली, कैरी होना है और लेकिन कैरी कॉन्स्टेंटली होना मतलब लगातार कैरी रहना है। ठीक है, तो अगर वो थोड़ी देर के लिए भी कहीं वो सोचे कि मैं रेस्ट कर लूं, मैं थोड़ी देर कहीं चली जाऊं या मैं कुछ काम कर लूं दूसरा, ठीक है, इनको छोड़कर, तो वो नहीं करने देता है, वहां पे वो चिल्लाना शुरू कर देता है। ठीक है, एब्यूसिव में भी है, गाली वगैरह भी देना शुरू कर देता है। ठीक है, तो carry desire to be carried constantly, ये चीज़ आपको समझ में आ गई है। ठीक है, या फिर कैरी डिजायर टू बी के कुछ रूब्रिक्स और भी हैं, जैसे कि मान लीजिए कि बच्चा है छोटा, ठीक है, बच्चा छोटा है, अब वो किसी चीज़ के लिए जिद कर रहा है, आपने बोला बेटा बेटा वो मोर जा रहा है, मोर मोर, तो बेटे ने कहा मोर कहाँ है, मतलब क्या हुआ, जो दिक्कत थी बेटा जो जिद, जिस चीज़ के लिए जिद कर रहा था वो उसे भूल गया और वो अब दूसरी तरफ उसका ध्यान चला गया, कैरी डिजायर हो गया। या फिर डॉक्टर साहब मुझे जब भी दर्द होता है तो मैं क्या करती हूँ कि मैं टीवी देखना शुरू कर देती हूँ, एक अच्छी सी पिक्चर लगा लेती हूँ, जिससे क्या होता है कि मेरा ध्यान पूरा उस पर चला जाता है और मुझे जो दर्द होता है वो महसूस नहीं होता, मुझे थोड़ा अच्छा लगता है। लेकिन जैसे टीवी बंद होती है फिर से मेरा ध्यान मेरे दर्द पर आ जाता है और मेरा दर्द बढ़ जाता है। तो मतलब क्या था, वो अपने खुद को कैरी करना चाहती थी और कैरी किस फॉर्म में किया, टीवी देखने की फॉर्म में, मूवी की फॉर्म में किया उसने। ठीक है, वो वहां पर कैरीड हो गई, ठीक है, जिससे उसका अपनी बीमारी के ऊपर से ध्यान हट गया। ठीक है, तो ये कैरी डिजायर टू बी के एग्जाम्पल्स हैं। आगे बात करते हैं, अब लास्ट में कुछ चीज़ें हैं जैसे कि disposition to criminal without any remorse, मतलब ये अपने घर वालों को इतना परेशान कर देता है, ठीक है, कि क्रिमिनल जैसी एक्टिविटी एक तरीके से कि वाइफ की तबीयत बहुत ज़्यादा बेकार है, ख़राब है, लेकिन फिर भी ये उससे काम कराए जा रहा है। ठीक है, वो बेचारी उसको चक्कर आ रहे हैं, वो गिरते पड़ते काम कर रही है, नहीं काम करती है तो ये चिल्लाता है, इसलिए उसको काम भी करना पड़ता है बेचारी को। ठीक है, तो क्रिमिनल जैसी एक्टिविटी कर रहा है, लेकिन इसको कोई अफसोस भी नहीं है, रिमोर्स नहीं होता इसको कोई भी कि मैं अरे यार मैं अपनी वाइफ को परेशान कर रहा हूँ, वो ऑलरेडी परेशान नहीं, वो ये सोचता है ये मेरी वाइफ है, इसका ये कर्तव्य है कि ये अपने पति की सेवा करे, चाहे इसकी कोई भी कंडीशन हो, उसे मतलब नहीं हो। सेल्फिशनेस देखने को मिलती है ना उसके अंदर, तो इसलिए वो disposition to criminal without any remorse. ठीक है, क्रिमिनल बन जाता है लेकिन उसको कोई रिमोर्स भी नहीं होता, कोई पछतावा भी नहीं होता है उसको। ठीक है, तो ऐसा होता है ये आर्सेनिक का patient. Indifference recovery about age, ये हमने पहले देख चुके हैं कि डॉक्टर साहब ये दर्द पहले सही करो, घुटना वुटना तो बाद में सही होता रहेगा। ठीक है, अंदर क्या दिक्कत है पेट के मुझे कोई मतलब नहीं है, मुझे बस ये जो पेट का ऊपर का जो दर्द हो रहा है ये दर्द बंद कर दो। ठीक है, अंदर इन्फेक्शन है क्या है क्या है वो ठीक है सर होता रहेगा ठीक ठाक। ठीक है, तो उसे रिकवरी से कोई मतलब नहीं होता, उसे बस उस सिम्टम से मतलब होता है कि वो हटना चाहिए। ठीक है, एक लास्ट पॉइंट हमने देखा एवेराइस। एवेराइस का मतलब क्या होता है, एक तरीके से वो इंसान लोभी इंसान एक तरीके से, ठीक है, जो बचाने का, पैसे को बचाने का, चीज़ों को बचाने का सोचता है। ठीक है, उसे थोड़ा सा चीज़ें ज़्यादा चाहिए होती हैं। जैसे आप जब दवाइयाँ डाल रहे होंगे, ठीक है, आपने चार ड्रॉप टपकाई या पांच ड्रॉप आपने उसके सामने टपकाई तो लगा डॉक्टर साहब अरे थोड़ी सी तीन चार ड्रॉप और डाल दो ना इसमें, तीन चार ड्रॉप और डाल दो। ठीक है, तो वो उसमें तीन चार ड्रॉप और डलवा लेगा। ठीक, तो इस तरीके के जो लोग होते हैं कि जो पैसे को बचाने के वो होते हैं काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, उनके पास पैसा है फिर भी काफ़ी पैसा मतलब बचाने का सोचते हैं, तो वो ऐसे जो इंसान होते हैं वो एवराइस होते हैं। ठीक, जो ज़्यादा खर्चा वगैरह नहीं करते हैं, चाहे फैमिली हो चाहे बाहर के लोग हों। ठीक है, तो ये थी हमारी आर्सेनिक medicine. तो I hope आप लोगों को समझ में आई होगी। ठीक है, तो ये जो आप फर्स्ट सेकंड ईयर के जो बच्चे हैं रूब्रिक्स पर ध्यान देना शुरू करो धीरे धीरे करके, ये एक बहुत लंबी प्रोसेस है। और जब आप फोर्थ ईयर या इंटर्नशिप में पहुंचेंगे तो जब इन मैक्सिमम रूब्रिक्स के ऊपर आपने कमांड की होगी और जो पेशेंट बोला करेगा तो आप फटाफट से उनको रूब्रिक में कन्वर्ट करके सिंथेसिस में डालोगे रिपर्टरी में, और वो आपकी medicine आ जाया करेंगी। ठीक है, तो रूब्रिक्स धीरे धीरे करके कमांड करना शुरू करो। ठीक है, फर्स्ट सेकंड से ही शुरू करोगे तो फोर्थ तक जाते जाते बहुत अच्छा लेवल हो जाएगा आप लोगों का। ठीक, चलो, तो ये थी हमारी arsenic medicine. I hope आप लोगों को पूरी समझ में आई होगी। लेक्चर लंबा था लेकिन काम का था बहुत। चलिए मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में न्यू medicine के साथ में, न्यू STORY TRICK के साथ में। तब तक सभी लोग हैप्पी रहिए, हेल्दी रहिए। ठीक है, टेक केयर एवरीवन।